नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, ये हमारा drdo का दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है। तो ये drdo RAC का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, तो दोस्तों यहाँ पर आईटीआई वालों के लिए काफ़ी अच्छी खबर निकल कर आई हुई है। यहाँ पर एक वैकेंसी निकल कर आई हुई है जो कि अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है। आइए इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों ये जो अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आईटीआई वालों के लिए है और काफ़ी अच्छी मात्रा में यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पर देख सकते हैं government of India, ministry of defence, defence research and development organisation. देख सकते हैं यहाँ पर कि ये vehicle research and development establishment Avadi Chennai का दोस्तों यहाँ पर निकाला गया है वैकेंसी। यहाँ पर देख सकते हैं advertisement number C V R D E admin 2022 यहाँ पर है और यहाँ पर निकाला गया है दोस्तों आईटीआई अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग। तो आईटीआई वालों के लिए है टोटली। अब इसमें देखिए लगभग लगभग ज़्यादा ट्रेड के यहाँ पर बारह ट्रेड के लोग अप्लाई कर सकते हैं आईटीआई के, जिनका कि दोस्तों कारपेंटर का है ट्रेड आईटीआई में, उनके लिए दोस्तों एक सीट अवेलेबल है वैकेंसीज। और यहाँ पर दोस्तों जो कोपा वाले कैंडिडेट हैं, यानी कि computer operator and programming assistant का, उनका बीस सीट अवेलेबल है। और ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल का आठ सीट अवेलेबल है। और इलेक्ट्रीशियन का दोस्तों यहाँ पर पंद्रह सीट अवेलेबल है। और इलेक्ट्रॉनिक्स वालों का दस सीट है। और फिटर वालों का यहाँ पर पैंतीस सीट है, जो कि सबसे ज़्यादा फिटर वालों के लिए है। मशीनिस्ट के यहाँ पर बारह सीट अवेलेबल है। मैकेनिक मोटर व्हीकल का पाँच सीट अवेलेबल है। पेंटर का दो सीट है, प्लम्बर का एक सीट है, टर्नर का पाँच सीट है, वेल्डर के यहाँ पर छः सीट है। टोटल अगर दोस्तों यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसी देखा जाए तो टोटल यहाँ पर हमारा वैकेंसी है एक सौ बीस। तो एक सौ बीस पदों पर ये वैकेंसी निकाली गई है। बाकी यहाँ पर दोस्तों इसेंशियल क्वालिफिकेशन में आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि candidate should have pass out from the ITI duly recognized by NCVT as per gazetted notification of Ministry of Skill Development and Entrepreneurship with minimum two year duration except of the COPA, painter, plumber and welder. कह रहे हैं जो भी कैंडिडेट हैं उनका दो साल का आईटीआई होना चाहिए, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। कह रहे हैं कि लेकिन जो कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि कोपा है, जिनका ट्रेड पेंटर है, प्लम्बर है या वेल्डर है, तो उनका एक साल का रहेगा, एक साल का होता है तो उनका एक ही साल का मान्य होगा। इसका नहीं है कि आपका दो साल का सर्टिफिकेट मांगेगा, ठीक। तो यहाँ पर आपका कोपा वाले, पेंटर, प्लम्बर और वेल्डर वालों का एक साल का ही यहाँ पर लगेगा सर्टिफिकेट। बाकी जो और बचते हैं उनका आईटीआई दो साल का होना ज़रूरी है। पार्ट टू दोस्तों यहाँ पर जो है एज लिमिट बताया गया कि जो आपको अपने एज की गणना करनी है एक नौ दो हज़ार बाईस के आधार पर करना है। और जो मिनिमम एज होना चाहिए दोस्तों वह अट्ठारह साल कंप्लीट होना चाहिए। और मैक्सिमम एज अनरिजर्व कैटेगरी के लिए सत्ताईस साल रखा गया है। ओबीसी वालों के लिए तीस साल, एसएससी एसटी वालों के लिए बत्तीस साल, पीडब्ल्यूडी वालों के लिए सैंतीस साल रखा गया है। और इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि अप्रेंटिस एक्ट नाइनटीन सिक्सटी वन जो भी रूल है यहाँ पर वैसे कुछ खास नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए जो भी आईटीआई के कैंडिडेट हैं N C V T I M I S portal पर दोस्तों apprenticeship India dot G O V dot in पर रजिस्ट्रेशन करना मैंडेटरी है, यानी कि आवश्यक है, ठीक। तो apprenticeship India dot G O V dot in पर जाके अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। और कह रहा है kindly see respective website for registration, ठीक। The register the registration number is to be uploaded while filling up the online application and this number is liable to verified at the time of interview या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। कह रहे हैं for apprenticeship training candidate हुए पास इन द ईयर 2020, 21 और 22 में जो भी कैंडिडेट पास हुए हैं are only eligible to apply. तो सिर्फ और सिर्फ वही कैंडिडेट इस फॉर्म को भरने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कैंडिडेट हुए pass the qualifying exam earlier than 2019 are not eligible, ठीक। और देखिए जो भी कैंडिडेट डिप्लोमा या ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट हैं वो लोग भी इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल नहीं है। और ओबीसी आपका जो होना चाहिए सर्टिफिकेट वो आपको एक्सपायर नहीं होना चाहिए। और देखिए कहा गया कि candidate have ITI certificate from NCVT board eligible to apply. तो आईटीआई कैंडिडेट जो भी हैं एनसीवीटी बोर्ड वाले वह सभी लोग फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हैं, ठीक। तो यहाँ पर इस तरह से only application submitted online will be accepted. तो सिर्फ और सिर्फ आपका ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। Application of those applicant who have appeared in the qualifying examination but whose result not been declare एक नौ दो हज़ार बाईस will not be considered for training, ठीक। तो ये भी है कि जिनका भी रिजल्ट दोस्तों डिक्लेयर नहीं किया गया है एक नौ दो हज़ार बाईस तक, तो वो लोग भी फॉर्म अपना नहीं भर सकते हैं। और provisionally degree certificates of qualifying exam would however the acceptable during the time of joining but final NCVT certificate shall have to be submitted as या when received. Those applicant who have completed the qualifying examination in as a regular candidate are only eligible to apply. तो सिर्फ और सिर्फ रेगुलर कैंडिडेट ही इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर है कैंडिडेट हु है ऑलरेडी, यानी कि अगर कोई कैंडिडेट ऐसा है जो कहीं से अप्रेंटिस कर रहा है या फिर कर चुका है तो वो लोग दोस्तों इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल नहीं है। कैंडिडेट अगर कोई ऐसे है जिनके के पास दोस्तों एक साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है वो लोग भी इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। किसी भी प्रकार का डी ए टी ए नहीं मिलेगा, ठीक। तो कोई भी आपको टी ए डी ए नहीं मिलेगा इंटरव्यू के समय, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या ज्वाइनिंग के समय, ठीक। Apprentice will not be provide any query या hostel accommodation by the establishment during the entire training period, ठीक।
बाकी ये सब जो जनरल इंस्ट्रक्शन है कुछ खास नहीं है, आप लोग पढ़ ही सकते हैं। और देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय as all candidate are required to bring copy of document mentioned below along with the print out the application form during interview या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय क्या क्या लगेगा। तो कक्षा दस का मार्कशीट, बारह का मार्कशीट अगर है तो वो आईटीआई का मार्कशीट, एनसीवीटी वाला सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट यदि है और आधार कार्ड है, तो इतना आपको लाना ज़रूरी है। और candidate will have will be informed through email mentioned in their application form regarding status of the selection, ठीक। और candidate finally selected will have to produce valid police verification certificate at the time of joining from their place of last residence for the least past one year या परमानेंट एड्रेस। और ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग या स्टिपेंड कितना दिया जाएगा, तो देखिए जो आप ट्रेनिंग करेंगे या अप्रेंटिस करेंगे उसके दौरान दोस्तों आपको स्टिपेंड भी दिया जाएगा, जिनका भी दोस्तों एक साल तक आपको मिलेगा, ठीक। जो कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका कि आईटीआई एक साल का है, जैसे कि कोपा वाले कैंडिडेट हो गए, पेंटर के हो गए, प्लम्बर के हो गए, वेल्डर के हो गए, तो इनको सतहत्तर सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा, ठीक। और जो कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका कि आईटीआई दो साल का होता है उनको अस्सी पचास यानी कि आठ हज़ार पचास रुपये पर मंथ दिया जाएगा, ठीक। और भी कह रहे हैं कि no other allowance will be paid, बाकी और कोई भी अलाउंस नहीं दिया जाएगा आपको। सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, तो देखिए सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया गया है कि यहाँ पर कि ITI apprentice training depending upon the vacancy available in the various discipline selection under candidate will be carried out by short listing on the base mark obtained qualifying exam ITI। तो आईटीआई में दोस्तों जो भी आप नंबर पाए हैं उसी के आधार पर आप लोगों का सिलेक्शन होगा बाय स्क्रीनिंग टेस्ट या इंटरव्यू के जरिए, ठीक। और जो भी होगा candidate for detail of short listed candidate for interview will be intimated through email या एसएमएस के थ्रू आपको दोस्तों बताया जाएगा। आप रेगुलर चेक करते रहिए, एग्जैक्ट डेट और टाइम बताया जाएगा इंटरव्यू और स्क्रीनिंग टेस्ट का, ठीक। अप्लाई कैसे करना है, तो कह रहा है कि application to be submitted online through the जो R A C dot G O V dot in है, इसी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके अपना फॉर्म भरिए, ठीक। बाकी candidate to required to bring a signed printout of the application along with the original of the document submitted online at the time of interview या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपका लगेगा। और इसका जो दोस्तों डेट है 21 दिन फॉर्म भरने का लास्ट डेट रखा गया है, ठीक। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और जिसको ये पीडीएफ चाहिए आप हमारे Telegram Channel Objective Center से प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर जो Objective Center लिखा गया है इसी नाम से Telegram पर सर्च करिएगा तो वो आपका आ जाएगा, ठीक। तो उसे आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा और फाइल्स वाले सेक्शन में जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.